Hello everyone, welcome to my channel civil signal. और आज हम ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि gpsc 2024 exam जो होने वाला है उसके लिए कुछ हम इम्पोर्टेंट चीज़ें आज डिस्कस करने वाले हैं जो आपको बहुत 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 ज़्यादा हेल्प करने वाली है आपके अपकमिंग एग्ज़ाम के लिए। gpsc exam के बारे में सारी डिटेल में हम चीज़ें जानेंगे कि उसका exam pattern क्या है, ठीक है, उसकी marking scheme क्या है, कैसे प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की मार्किंग होती है, ये सब कुछ हम डिटेल में देखने वाले हैं। उसका सिलेबस जो है वो क्या है प्रीलिम्स का, जीएस वन का और जीएस टू का, वो हम देखेंगे। फिर उसका इम्पोर्टेंस क्या है, स्टडी प्लान कैसे बनाना है आपको gpsc exam के लिए, वो डिस्कस करने वाले हैं। और कैसे अपने स्टडी प्लान को बना के आपको उसको यूटिलाइज करना है वो हम देखेंगे। उसके अलावा subject वाइज कैसे आपको प्रिपरेशन करनी है, उसकी स्ट्रेटजीज क्या होनी चाहिए वो डिस्कस करने वाले हैं। और कैसे कैसे आपको रिसोर्सेज को यूटिलाइज करना है अपनी gpsc exam की जर्नी को फ्रूटफुल बनाने के लिए। फिर मॉक टेस्ट का इम्पोर्टेंस क्या है और कैसे आपको उसको प्रैक्टिस करना है ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आपकी रिवीजन स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, तो अल्टीमेट गाइड आज हम डिस्कस करने वाले हैं। gpsc exam से की प्रिपरेशन से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा आपकी gpsc exam की प्रिपरेशन की जर्नी में। अगर आप ग्रेजुएट हैं और ग्रेजुएशन के साथ तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। और अगर आप gpsc 2024 को टारगेट कर रहे हैं और चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि प्रीलिम्स का सिलेबस क्या है, मेंस का सिलेबस क्या है, क्या हमको स्टडी प्लान रखना चाहिए, क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है इस एग्ज़ाम के लिए, क्या करना है और क्या नहीं करना है, तो वो सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ठीक है। चलिए, इसके अलावा gpsc exam क्या होता है ये आप सबको पता होना चाहिए, क्योंकि अगर आप gpsc exam को टारगेट कर रहे हैं तो पहले तो आपको एग्ज़ाम के बारे में पता होना चाहिए कि एग्ज़ाम कब होने वाला है और किस लिए होता है और कब लिया जाता है, ठीक है। तो gpsc का कैलेंडर रिलीज़ हो चुका है 2024 का, ये आप सबको पता होगा। कुछ वैकेंसीज भी अनाउंस हो चुकी हैं और उनका एग्ज़ाम जो है वो दिसंबर में होने वाला है, ये भी आपको पता होगा, ठीक है। तो आपको इस एक साल में कैसे तैयारी करनी है gpsc exam के लिए, क्या-क्या चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, क्या एग्ज़ाम का पैटर्न है, क्या एग्ज़ाम का सिलेबस है, जिसके अकॉर्डिंग आपको अपनी तैयारी स्टार्ट करनी है, वो सब हम आज डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो आपको इम्पोर्टेंस तो पता ही होगा क्योंकि ये स्टेट पीसीएससी एग्ज़ाम है और इसका कॉम्पिटिटिव नेचर आपको पता होगा। अच्छा, जो यूपीएससी एस्पिरेंट्स है या अदर स्टेट पीएससी एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए मैं आप बोलना चाहूँगी कि आप gpsc exam को ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि यूपीएससी और gpsc का लेवल समवॉट सेम है, लेकिन gpsc में एग्ज़ाम का जो कॉम्पिटे-, कंपटीशन है वो यूपीएससी के कंपैरिजन में कम है। तो जितने यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं मैं उनसे बोलूँ, बोलना चाहूँगी कि आपके पास एक और अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप gpsc exam दे सकते हैं। साथ में जो एमपीपीएससी।
और अदर स्टेट पीएससी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी gpsc का सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है, क्योंकि gpsc में जीएस वन और जीएस टू में गुजराती का कंटेंट उतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता। आपको एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए आराम से आप हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी जो इंडिया लेवल पे होती है उसको यूज़ करके भी इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। तो जो भी एस्पिरेंट्स अदर स्टेट के एग्ज़ाम दे रहे हैं और अगर मेरे इस वीडियो तक पहुँचे हैं तो मैं एक बार उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि gpsc का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हुआ था, कौन सा वाला, आ, ये सात जनवरी वाला, या फिर लास्ट ईयर का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका एग्ज़ाम पैटर्न ज़रूर देखिएगा। आपकी लाइफ में एक और हो पाएगी कि आप एक gpsc exam को भी दे सकते हैं, ठीक है। तो gpsc exam का कॉम्पिटिटिव नेचर मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको बताऊंगी gpsc exam का पैटर्न क्या होता है। तो gpsc exam यूपीएससी एग्ज़ाम की तरह ही तीन एग्ज़ाम लेता है, प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू, ठीक है। तीन राउंड्स होते हैं इसमें, prelims, mains and interview. Prelims में ऑब्जेक्टिव होता है और मेंस में सब्जेक्टिव होता है, लाइक यूपीएससी, ठीक है। प्रीलिम्स का जो ऑब्जेक्टिव पेपर होता है उसमें दो पेपर होते हैं, paper one and paper two. Paper one three hours का होता है, पेपर टू भी थ्री आवर्स का होता है और दोनों ही पेपर 200 200 मार्क्स के होते हैं और टोटल 400 मार्क्स में से आपको स्कोर करना होता है। क्लियर। अब ये जो 400 मार्क्स होते हैं उसमें से आपको ऑलमोस्ट 50% से कम ही स्कोर करना होता है। तो आपको उस हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी बनानी चाहिए कि आपको बहुत, अगर आपको देखो बहुत कुछ आप, आपको सब कुछ पढ़ना है, लेकिन आपको क्वेश्चंस कैसे अटेम्प्ट करने कि आपको 400 में से आपका कट ऑफ क्लियर कर जाए। क्यों? क्योंकि आपका जो प्रीलिम्स examination होता है उसमें आपको टॉप करने का कोई भी मतलब नहीं है। क्यों मतलब नहीं है? क्योंकि प्रीलिम्स जो है वो सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर है। अगर आपका कट ऑफ मार्क क्लियर होता है तो भी आप मेंस के लिए क्वालिफाई हैं, अगर आपके टॉप में मार्क्स आते हैं तो भी आप मेंस के लिए क्वालिफाई हैं। इसमें रैंकिंग डिसाइड करने वाला कोई फैक्टर नहीं होता है। इस वजह से जो अदर स्टेट के एस्पिरेंट्स हैं मैं उनको भी बोलना चाहूँगी कि जो 400 मार्क्स का पेपर होता है, लास्ट टाइम इसका जो कट ऑफ गया था वो 183 गया था, ठीक है। तो 180 प्लस कुछ गया था, एग्जैक्टली मुझे अभी याद नहीं आ रहा, तो 180 प्लस कुछ गया था। तो इतना आपको स्कोर करना होता है मेल कैटेगरी के लिए, और फीमेल के लिए तो और भी ज़्यादा बेनिफिट है, 20 मार्क्स कम इसका कट ऑफ जाता है, तो 160 प्लस कुछ गया था, ठीक है। ये लास्ट ईयर का कट ऑफ था। इस बा-, इस बार का पेपर भी ईजी आया है काफ़ी, तो हम लोग कट ऑफ उतना ही, लेकिन हाँ इस बार पोस्ट ज़्यादा है, लास्ट ईयर पोस्ट कम थी जब कट ऑफ 183 आया था, तो इस बार शायद कट ऑफ जो है वो 150 की रेंज में जा सकता है, तो इस वजह से। अब जो 2024 है उसमें भी पोस्ट अच्छी है, 164 कुछ आसपास पोस्ट है और ये नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो इंक्रीज भी हो सकती है। तो इस वजह से इस एग्ज़ाम के लिए आपको ज़रूर प्रिपेयर करना चाहिए। तो 400 में से आप आराम से 200 के आसपास तो इजीली स्कोर कर सकते हैं। आप 200 टारगेट रखिएगा। आपके आठ पेपर, आठ सब्जेक्ट कौन कौन से हैं आप वो सब्जेक्ट देख लीजिए, आपको ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएगा कि आप gpsc prelims examination को क्रैक कर सकते हैं।
फिर रही बात मेंस examination की, तो मेंस examination डिस्क्रिप्टिव टाइप होता है, जिसमें एक पेपर जो होता है वो गुजराती लैंग्वेज का होता है, जिसके लिए आप गुजराती इजीली सीख सकते हैं। फिर एक English लैंग्वेज का होता है, एसे का होता है, जी एस वन होता है, जी एस टू होता है, जी एस थ्री होता है, ठीक है। आपको कोई भी एक लैंग्वेज, वैसे भी अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट हैं तो हिंदी English आपको देनी होती है, तो अगर आप एक सिविल सर्विस ऑफिसर बनना चाहते हैं तो एक लैंग्वेज आप सीख सकते हैं, वो है गुजराती, और इतनी हार्ड एंड टफ नहीं है। अगर आपको हिंदी आती है तो आप गुजराती इजीली सीख सकते हैं, ठीक है। तो ये थ्री थ्री आवर्स के पेपर्स होते हैं और तीनों ही जो है वो वन फिफ्टी, वन फिफ्टी मार्क्स के होते हैं, और टोटल जो मार्क्स होता है रिटर्न examination का वो नाइन हंड्रेड मार्क्स होता है। अब ये जो मेंस examination होता है इसमें आपको अच्छे से अच्छा स्कोर करना है, आपको अपनी आंसर राइटिंग स्किल्स को इम्प्रूव करना है। अब ये जो एक साल है इसमें आपको प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों की तैयारी करनी है, और प्रीलिम्स के लिए आपको ऑब्जेक्टिव, देखो सिलेबस सेम है प्रीलिम्स का भी और मेंस का भी, डिफरेंस बस इतना है कि प्रीलिम्स जो है उसके लिए आपको उसी टॉपिक्स के ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने होते हैं, मेंस के लिए आपको उसी टॉपिक के आंसर राइटिंग करने होते हैं। तो अगर आप एक साल का पूरा कोर्स लेकर चलते हैं तो आपको प्रीलिम्स प्लस मेंस की दोनों की तैयारी करनी है, ऑब्जेक्टिव भी करनी है और आंसर राइटिंग भी करनी है। और आंसर राइटिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होते हैं वो आपको क्या कराते हैं, आपकी रैंक डिसाइड करेंगे gpsc exam के लिए, ठीक है। उसके बाद हंड्रेड मार्क्स का पर्सनालिटी टेस्ट होता है, तो टोटल मिला के वन थाउजेंड मार्क्स में से आपके मार्क्स आते हैं। तो पर्सनालिटी टेस्ट तो आपका जो आपकी पर्सनालिटी है उसका सिर्फ टेस्ट होता है gpsc में। आपका जो मेन गोल होगा, आपका जो मेन कंसंट्रेशन होता है एग्जाम का, वो होता है मेंस examination, क्योंकि नाइन हंड्रेड मार्क्स मेंस examination के हैं। अगर आप इसमें अच्छा परफॉर्म करते हैं तो आपकी ऑटोमेटिकली रैंक अच्छी आ जाएगी, ठीक है। फिर इंटरव्यू में आपको हंड्रेड मार्क्स में से दिए जाएंगे तो आप उसको क्रैक कर सकते हैं। तो जो टोटल फाइनल सिलेक्शन होता है वो नाइन हंड्रेड प्लस हंड्रेड मिला के होता है। अगर आपने नाइन हंड्रेड में से अच्छा स्कोर कर दिया तो आपको अगर अगर पर्सनालिटी टेस्ट का फियर भी है तो भी आप उसको इजीली क्रैक कर सकते हो gpsc exam के लिए। तो ये प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू का पैटर्न है जो मैंने आपको बता दिया है। G S one, G S two, G S three ये तीनों सब्जेक्ट का जो सिलेबस है वो यही वाला सिलेबस है जो प्रीलिम्स examination का है। सिर्फ और सिर्फ आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। फिर ये तीन लैंग्वेज पेपर आपको मेंस के लिए तैयार करने हैं, वो है गुजराती, English और एसे राइटिंग करना है, ठीक है। जो आप अगर यूपीएससी एस्पिरेंट हैं तो आप English और एसे राइटिंग तो करते हैं, साथ में एक ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है आपका, तो वो ऑप्शनल सब्जेक्ट की तरह आप गुजराती को मान लीजिए और आप इसकी तैयारी करना शुरू कर दीजिए। बहुत अच्छा एग्जाम है और बहुत ही फ्रूटफुल है। अगर आप चाहते हैं कि आप क्लास वन ऑफिसर बनना तो आपको gpsc exam ज़रूर देना चाहिए। इसका मैं सिलेबस बता देती हूँ। प्रीलिम्स examination का एक डिटेल्ड सिलेबस का वीडियो भी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, और अगर आपको डिटेल्ड सिलेबस की कॉपी चाहिए या पीडीएफ चाहिए तो हमारा civil signal टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पे आप जाके आ, ये सिलेबस की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, आपको इजीली मिल जाएगा सारा डिटेल्ड सिलेबस। अगर नहीं मिलता है तो हमारी चैनल पे जाके GPSC 2023 की प्लेलिस्ट बनी है, उसमें बहुत सारे gpsc preparations के वीडियो डले हुए हैं, आप वहाँ से भी जाके एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो मेन सिलेबस मैं आपको बताती हूँ। प्रीलिम्स का जो जी एस वन होता है उसमें चार सब्जेक्ट आते हैं, history, art and culture, polity, maths and reasoning, और चारों के ही फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस आते हैं। पचास क्वेश्चन इसके आते हैं, पचास इसके आते हैं, पचास इसके आते हैं और पचास इसके आते हैं। अगर आपका हिस्ट्री अच्छा है, पॉलिटी अच्छा है, मैथ्स एंड रीजनिंग अच्छा है, तो भी आप इस पेपर में वन फिफ्टी में से स्कोर कर सकते हैं, हंड्रेड तो आराम से, ठीक है। फिर जी एस टू है आपका economy, geography, science and tech and current affairs. Economy के फिफ्टी क्वेश्चन होते हैं, ज्योग्राफी के फिफ्टी होते हैं, साइंस एंड टेक के फिफ्टी होते हैं और current affairs के भी फिफ्टी क्वेश्चन होते हैं। साइंस एंड टेक और current affair दोनों को पढ़, अलग से पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। जो साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस आते हैं वो अधिकतर current affair बेस्ड आते हैं। करंट में जो न्यूज़ चल रही है उसी का बैकग्राउंड डेटा आपसे पूछ लिया जाता है। और current affairs में आपसे नेशनल, इंटरनेशनल और जो हेल्थ वगैरह के क्वेश्चंस होते हैं वो आपसे पूछे जाते हैं। तो ये पूरा current affairs का होता है। अगर आपको इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने हैं कि प्रीवियस ईयर में किस टाइप के क्वेश्चंस आए हैं, तो मेरे चैनल पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के वीडियोस भी पड़े हुए हैं, ईयर वाइज 2021, 22, 23 एंड 24 के, तो आप देख सकते हैं। और लास्ट अभी जो रिसेंट एग्जाम हुआ है उसके भी एनालिसिस के वीडियोस आप पड़े हुए हैं टॉपिक वाइज, वो भी आप देख सकते हैं। और इकोनॉमी के 50 क्वेश्चंस आते हैं, बेसिक इकोनॉमी के क्वेश्चंस आते हैं, प्लस उसमें current affair मिक्स होता है, तो current affairs वाले पोर्शन में से ये कवर हो जाता है। और फिर आते हैं ज्योग्राफी के क्वेश्चन, तो ज्योग्राफी के भी 50 क्वेश्चंस आते हैं, काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट है ज्योग्राफी और उसके अच्छे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से ये आपके 200 क्वेश्चंस होते हैं और इन 200 क्वेश्चंस में से आप आराम से 100 तो स्कोर कर सकते हैं। तो 100 इसमें, 100 इसमें, तो आपका 200 तो इजीली स्कोर हो सकता है। अगर आप गुजरात के बारे में नहीं भी पढ़ेंगे तो भी आपका आराम से स्कोर हो सकता है, ठीक है। आप अभी लास्ट ईयर का एग्जाम देखेंगे सेवन जनवरी वाला, तो आपको समझ में आ जाएगा कि गुजरात प्रीलिम्स के लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं। अभी तक अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है इस बारे में, प्रीलिम्स के सिलेबस में, स्कीम में, पैटर्न में, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे अब हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपको इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए स्टडी प्लान कैसे बनाना है, क्या स्टडी प्लान आपको आपका होना चाहिए, कैसे आपको तैयारी करनी है और कैसे नहीं करनी है। तो सबसे पहली चीज़ है, अगर आप, मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने रोड मैप डिस्कस किया था कि कैसे आपको पूरा रोड मैप तैयार करना है। तो हमने उसमें एक पॉइंट डिस्कस किया था जिसमें हमने डिस्कस किया था कि एक आपका वेल प्लान्ड अप्रोच होनी चाहिए किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए, और उस वेल प्लान्ड अप्रोच में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है स्टडी प्लान। आपका स्टडी प्लान रेडी हो जाना चाहिए। आपका, आपने डिसाइड कर लिया कि आपको gpsc exam देना है। दूसरा पॉइंट आपने डिसाइड कर लिया उसका प्रीलिम्स और मेंस का सिलेबस क्या है। तीसरा आपने डिसाइड कर लिया कि मुझे कहाँ से पढ़ना है। तो चौथी जो इम्पोर्टेंट चीज़ बचती है वो होती है आपका स्टडी प्लान। आपको कैसे पढ़ना है, दिन में कितने आवर्स पढ़ना है, किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है, किस सब्जेक्ट, कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक है, कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है, उसके बेसिस पे आपको पूरा स्टडी प्लान बनाना है। पूरा आपका स्ट्रक्चर्ड स्टडी प्लान होना चाहिए जिसका इम्पोर्टेंस आपको इस एग्ज़ाम को देने में समझ में आएगा। तो आप अपना स्टडी प्लान कैसे बनाएं उसके भी वीडियोस हैं मेरे चैनल पे अवेलेबल, वो भी देख सकते हैं। और मैं नए वीडियोस भी लेके आऊँगी 2024 के एग्ज़ाम के स्टडी प्लान के, तो वो भी आप आगे जाके देख सकते हैं। दूसरी चीज़ आपको स्टडी प्लान के लिए करना है, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, स्टडी प्लान बना तो लेते हैं लेकिन उसको फॉलो नहीं करते। बस एक अपने जहाँ पे भी टेबल चेयर या अपना स्टडी स्पेस होता है वहाँ पे चिपका के रख लेते हैं, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप चिपकाए नहीं, सिर्फ अपनी नोटबुक में लिख ले कि मुझे ये ये करना है डेली बेसिस पे। आपको देखो स्टडी प्लान कैसे बनाना है, एक तो डेली का स्टडी प्लान बनाना है, फिर मंथली वीकली ऐसे स्टडी प्लान बनाना है। ये सारे हम डिस्कस करेंगे डिटेल में कि कैसे आपको डेली प्लान बनाना है, कैसे वीकली बनाना है और कैसे मंथली बनाना है, उसका डिटेल वीडियो अलग से आएगा। दूसरी चीज़ आपको स्टडी प्लान बनाने के बाद जो ज़रूरी होती है वो है कंसिस्टेंसी एंड डेडिकेशन। आपने स्टडी प्लान बना लिया कि मॉर्निंग से इवनिंग तक मुझे इतने आवर पढ़ना है, मैं इतने इतने घंटे टाइम निकालूंगा। एक दिन आपने पढ़ा, फिर चार दिन नहीं पढ़ा, फिर एक दिन पढ़ा, फिर दो दिन नहीं पढ़ा, ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको कंसिस्टेंटली पढ़ना है, भले ही आप छः घंटे पढ़े लेकिन आपको कंसिस्टेंटली पढ़ना है। आज पढ़ा फिर कल भी आप पढ़ेंगे, दूसरे दिन भी आप पढ़ेंगे। कोई इमरजेंसी आ गई है तो उसको अपने स्टडी प्लान के अकॉर्डिंग एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे, आप अपना फ्लेक्सिबल स्टडी प्लान बना के रखेंगे, ठीक है। तो इस वजह से सबसे ज़्यादा ज़रूरी एक तो स्टडी प्लान बनाना है, दूसरा उसके लिए कंसिस्टेंट रहना है और उसके लिए डेडिकेशन देना है, ठीक है। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप जो स्टडी प्लान बना रहे हैं उसमें टाइम मैनेजमेंट अच्छे से होना चाहिए। आपको पहले तो पता होना चाहिए आपका दिन से लेकर रात तक का जो टाइम है वो कहाँ पे यूटिलाइज होता है। वो टाइम जैसे बेसिक चीज़ होती है जिनको करने में आपका टाइम यूटिलाइज ही होता है, जैसे कि आपकी morning morning time routine, daily routine जो होता है वो आपको करना है, नहाना धोना वगैरह, फिर उसके बाद आपको लंच करने का टाइम, फिर आपका डिनर करने का टाइम, थोड़ा फैमिली टाइम भी होता है। उसके अलावा जो टाइम बच रहा है उसको आपको अच्छे से मैनेज करना है जिससे कि आप अपना स्टडी प्लान अच्छे से बना सकें। मैं एक डिटेल वीडियो लेकर आएंगी जिसमें हम रियलिस्टिक गोल्स पर पूरा स्टडी प्लान बनाएंगे, स्टडी शेड्यूल बनाएंगे, डेली का, वीकली का और मंथली का। और आपके जो स्ट्रेंथ्स हैं वो आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी चीज़ें, कौन से सब्जेक्ट मुझे पहले पढ़ने हैं, कौन से सब्जेक्ट बाद में पढ़ने हैं। अगर आपने एकदम बिगिनिंग से स्टार्ट किया है तो वो भी हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था कि बिगिनिंग आपको कैसे करनी है, बेसिक जो है वो आपको एनसीईआरटी से करनी होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके अलावा दूसरा जो आपको स्टडी प्लान क्रिएट करना है वो कैसे करना है, अपनी प्रिपरेशन जर्नी को ब्रेक डाउन करना है मैनेजेबल फेजेस में। इसका मतलब क्या हुआ कि आपकी ये जो प्रिपरेशन जर्नी है वन ईयर की, इसको आपको ऐसे मैनेज करना है कि आपके सारे सब्जेक्ट कवर हो जाए, सारा सिलेबस कवर हो जाए।
मंथली बेसिस पे आप प्लान बनाइए कि वन मंथ में मुझे पूरा एक सब्जेक्ट ये वाला फिनिश करना है, जिसमें मैं ऑब्जेक्टिव भी कर लूँ और इसके आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कर लूँ। फिर नेक्स्ट मंथ में मुझे ऐसे करना है, तो ऐसे आप ब्रेक डाउन करके अपना पूरा सिलेबस डिवाइड करेंगे, प्लस साथ में उसके रिविजन का भी टाइम निकालेंगे, तो आपका सिलेबस आराम से एक साल में फिनिश हो जाएगा और आप एग्जाम को अच्छे से क्रैक कर सकते हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में ही। अगर आप gpsc exam देने बैठे हैं इस साल, तो मैं आपको बोलूँगी कि आप ये ही सोच के दें कि मुझे ये मेरा साल है, ये मेरा लास्ट ईयर है और इस साल मुझे इस एग्ज़ाम को क्रैक करना है। तो जो भी इम्पोर्टेंस है रियलिस्टिक गोल्स की, उसको समझिएगा। आपकी रियलिटी में क्या गोल है, आपको GPSC 2024 का क्या गोल आपने रखा है, आप उसको सोच समझ के अपना पूरा स्टडी प्लान बनाइए और उसको रियल रियल में इम्प्लीमेंट कीजिए, ठीक है। हर टाइम, हर सब्जेक्ट के लिए आपको टाइम अलोकेट करना है। आप अगर चाहें तो एक सब्जेक्ट को सलंग पढ़ सकते हैं कंटिन्यूसली वन मंथ के लिए, या फिफ्टीन डेज़ के लिए, या थर्टी डेज़ के लिए, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, अगर आप बोर हो जाते हैं एक सब्जेक्ट पढ़ के तो एक दिन में आप दो सब्जेक्ट ले सकते हैं। जैसे कि मॉर्निंग आवर में आपने हिस्ट्री ले लिया, क्योंकि मॉर्निंग में आप ज़्यादा रिफ्रेश रहते हैं तो हिस्ट्री आप पढ़ सकते हैं, और इवनिंग टाइम में आपने ज्योग्राफी ले लिया जो एक लाइट सब्जेक्ट है, ठीक है। तो इस टाइप से ले सकते हैं, या ज्योग्राफी की जगह आप डेली current affairs भी ले सकते हैं इवनिंग टाइम में। तो इस तरीके से आपके दो सब्जेक्ट साथ में कवर हो जाएंगे और आपको बोरिंग फील भी नहीं होगा। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, टाइम अलोकेट करना है सारे सब्जेक्ट्स को और टॉपिक्स को, क्लियर। उसके बाद आपको क्या करना है, स्टडी मटेरियल आपकी subject वाइज preparation strategy होनी चाहिए। जैसे कि पर्टिकुलर सब्जेक्ट स्पेसिफिक कि कौन, जैसे General Studies के सब्जेक्ट है आपके कौन कौन से, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी। इसमें सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपको किस सब्जेक्ट से स्टार्ट करना चाहिए। मेरे हिसाब से जो सबसे बेस्ट सब्जेक्ट होता है स्टार्ट करने का वो होता है ज्योग्राफी, क्योंकि ज्योग्राफी में आपको एक तो ज्योग्राफी ईजी है बाकी सब्जेक्ट के कंपैरिजन में, और ज्योग्राफी जब आप पढ़ते हैं ना तो आपको पूरा सब कुछ पता चलने लग जाता है कि इंडिया कहाँ पे है, मैप कैसा है हमारा, इंडिया कैसा है, वर्ल्ड कैसा है, सारी चीज़ें कैसे बनी है ये, और ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाती हैं। जब आप ज्योग्राफी पढ़ने के बाद हिस्ट्री पढ़ेंगे ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा कि हाँ मैप आपको, क्योंकि ज्योग्राफी पढ़ने के बाद मैप आपके दिमाग में घूमने लगता है, तो जैसे ही मैप आपके दिमाग में घूमेगा ना आपको समझ में आ जाएगी चीज़ें कि कौन सी चीज़ कब हो, कौन सी चीज़ कैसे और क्यों चेंज हुई है। जैसे कि जो हिस्ट्री में कैसे हुआ, कैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन क्यों बनी, उसके बाद कैसे हमारे यहाँ पे यूरोपियंस का अटैक हुआ, कैसे मुगल्स हमारे इंडिया में आए, क्यों आए, उसका क्या जोग्राफिकल रीजन था जिसकी वजह से जो मुस्लिम कंट्रीज थी वो हमारी इंडिया में आने लग गई, फिर यूरोपियंस इंडिया में आने लग गए, फिर इन्वेडर्स इंडिया में आने लग गए, कौन सा पाथ उन लोगों ने फॉलो किया, ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। अब आपको ज्योग्राफी समझ में आ गई, हिस्ट्री समझ में आ गई कि आपके पास्ट में क्या क्या हुआ। फिर इसके बाद आप जब पॉलिटी पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी कि हाँ हम, हमने हमारा ये कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इस टाइप से क्यों बनाया है, क्योंकि हमारी हिस्ट्री में ये सारी चीज़ें हुई हैं, ये चेंजेस हुए हैं जिसको ध्यान में रख के हमने ये कॉन्स्टिट्यूशन बनाया।
अब आपको पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लिया, उसके बाद जब आप इकोनॉमी पढ़ेंगे तो आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि बजट कैसे बना, टैक्सेशन सिस्टम कैसे आया, इन्फ्लेशन क्या होता है, बेसिक इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आनी है। तो इस टाइप से आपको सब्जेक्ट वाइज प्रिपरेशन करनी है और इन सब सारे सब्जेक्ट के लिए एक बुक लिस्ट है, जो रेफरेंस बुक्स होती हैं आप उनको फॉलो कीजिए। अगर आप एकदम फ्रेशर हैं, आपने ज़्यादा भी कुछ पढ़ा नहीं है, तो मैं आपको रेकमेंड करूंगी कि आप बेसिक्स जो है वो एनसीईआरटी से स्टार्ट करें। और एनसीईआरटी आपको पढ़नी है क्लास सिक्स से लेके टेन तक की। अगर आप सिक्स से भी नहीं पढ़ना चाह रहे तो आप एट टू टेन तो आपको कंपलसरी पढ़नी है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगी सिक्स टू टेन तक पढ़िए। बहुत छोटी छोटी सी प्यारी प्यारी सी बुक्स हैं, सात सात आठ आठ चैप्टर हैं जो आप एक एक दिन में या दो दिन में मैक्स एक, एक, एक क्लास के टॉपिक्स को फिनिश कर सकते हैं और वो काफ़ी इंटरेस्टिंग आपको लगेंगी। तो इस वजह से ये आपकी preparation strategy को और और अच्छा बेसिक बना देगा, क्योंकि आपके पास पूरा वन ईयर का टाइम है अभी एग्ज़ाम को देने के लिए। तो मैं आपको बोलूँगी कि आप अपने बेसिक से स्टार्ट कीजिए और फिर रेफरेंस बुक की तरफ जाइए। पॉलिटी के लिए आपको रामबाण एम लक्ष्मीकांत है, इकोनॉमी के लिए रमेश सिंह है, आर्ट एंड कल्चर के लिए नितिन सिंघानिया को फॉलो कर सकते हैं, स्पेक्ट्रम के लिए आप स्पेक्ट्रम को फॉलो कर सकते हैं मॉडर्न हिस्ट्री के लिए, और तमिलनाडु की क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक भी सफिशिएंट है। लेकिन मैं या जैसे मैं अपने हर वीडियो में बोलती हूँ, जब मैं बुक्स बताती हूँ तब मैं ये बोलती हूँ कि आपको एक ही बुक फॉलो करती है, उसी को मल्टीपल टाइम्स पढ़ना है, लेकिन मल्टीपल बुक्स के पीछे आपको बिल्कुल नहीं भागना है, मल्टीपल रिसोर्सेज के पीछे आपको बिल्कुल नहीं भागना है। अगर फिर भी आपको तैयारी करने में कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो हमारा gpsc का कोर्स जो है वो हमारी civil signal एप्लीकेशन पे है, आप चाहें तो उसको पढ़, चाहे तो उसको परचेस कर सकते हैं। उसमें आपको सारे subjects मिलेंगे, आ, सारे subjects आपको मिलेंगे, साथ में उनके फ्री स्टडी मटेरियल भी आपको दिया जाएगा, जिससे आप इजीली उनसे अपने नोट्स बना सकते हैं, उनको रिवाइज कर सकते हैं और वो आपकी preparation strategy को और प्रिपरेशन जर्नी को काफ़ी स्मूथ बनाने में आपकी हेल्प करेगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको इम्पॉर्टेंट हैं। उसके बाद आपको रिसोर्सेज को यूटिलाइज करना सीखना है gpsc exam की प्रिपरेशन के लिए। कैसे आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म यूज़ करने हैं, कैसे आपको बुक्स यूज़ करने हैं, कोचिंग इंस्टीट्यूट यूज़ करने हैं, मॉक टेस्ट यूज़ करने हैं, ये सारी चीज़ों को यूटिलाइज करना आपको आना चाहिए। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में मैं आपको बोलूँगी आप यूट्यूब को अच्छे से यूज़ कर सकते हो। हमारे चैनल पे बहुत सारी चीज़ें आपको अपडेटेड मिल जाएंगी, जैसे हिस्ट्री के बहुत सारे वीडियोज़ हैं, पॉलिटी के बहुत सारे वीडियोज़ हैं, और इस वन ईयर की जर्नी में आपको बहुत सारे मैराथन सेशंस भी देखने को मिलेंगे, रिवीजन सेशंस भी देखने को मिलेंगे। और अगर आपको फिर भी कम्प्लीटली सिलेबस चाहिए तो आप डिटेल्ड सिलेबस चाहिए तो आप हमारा gpsc course ज्वाइन कर, कर सकते हैं। बहुत ही नॉमिनल फीस है, सिर्फ one four nine nine rupees में आपको ये कोर्स मिल जाएगा विथ लाइफ टाइम एक्सेस। दो साल तीन साल जितने भी साल चाहे आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। ठीक है, बुक्स आपको रेफरेंस बुक्स ही यूज़ करनी है, एक ही बुक यूज़ करनी है मल्टीपल टाइम्स। ठीक है, अगर आप कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना चाहते हैं कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर सकते हैं आपकी सिटी में है तो, और अगर आप रिमोट लोकेशन पे है तो आप ऑनलाइन रिसोर्सेज का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन आपको क्वालिटी रिसोर्स को यूज़ करना है, आपको कुछ भी उल्टा सीधा रिसोर्स यूज़ नहीं कर लेना है जिसमें आपका टाइम वेस्ट होता है। फिर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो किसी की किसी भी एग्ज़ाम की जर्नी की वो होती है मॉक टेस्ट। अगर आपने सारा सिलेबस कंप्लीट कर लिया, देखो ये जो चीज़ होती है ना वो आपको टॉपर से अलग बनाती, मतलब आपको जो है वो भीड़ से अलग बनाती है। टॉपर्स ये सारी चीज़ें करते हैं। मैं एक वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें मैं डिस्कस करूँगी कैसे नॉर्मल पीपल जो है वो टॉपर से, टॉपर्स नॉर्मल पीपल से अलग होते हैं, क्या चीज़ें वो करते हैं जो बाकी लोग नहीं कर पाते हैं, इस वजह से वो टॉपर बन जाते हैं, ठीक है। उसमें से एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है मॉक टेस्ट लगाना। वो लोग क्या करते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट करने के बाद एक टॉपिक कंप्लीट किया या एक चैप्टर कंप्लीट किया, उसके बाद उनके मॉक टेस्ट लगाते हैं। मॉक टेस्ट लगा के उसको एनालाइज करते हैं कि कहाँ पे वो मिस्टेक कर रहे हैं, कितने क्वेश्चंस वो सही से अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, उनकी एक्यूरेसी क्या है, ठीक है। ये चीज़ें आप जब देखेंगे तभी आप क्या कर पाएंगे, अपने आप को, अपने आप का यूज़ कर पाएंगे एग्ज़ाम में, ठीक है। तो उसके लिए आपको मॉक टेस्ट लगाना ज़रूरी है। साथ में आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है वो आपको बताएंगे कि किस टाइप के क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मॉक टेस्ट में आपको मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना है, अच्छी सी एक मॉक टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए। इस साल हमारी भी मॉक टेस्ट सीरीज आएगी, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें पहले सब्जेक्ट वाइज टेस्ट होंगे, फिर पेपर वाइज टेस्ट होंगे, ठीक है। तो पहले टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे और फिर सब्जेक्ट वाइज टेस्ट होंगे। तो ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, आपको अपने आप को टेस्ट करने में हेल्प करती है कि आपने जो पढ़ा है आप उसको कितना रिप्रोड्यूस कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मॉक टेस्ट आपको लगाने हैं ज़रूर से ज़रूर। और एक सबसे लास्ट इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊंगी आपको एग्ज़ाम प्रिपरेशन में जो ज़रूरी होती है वो होती है आपकी रिवीजन स्ट्रेटजी। अगर आपने आज एक पूरा टॉपिक पढ़ लिया या आज पूरा एक चैप्टर पढ़ लिया, फिर कल से दूसरा नया चैप्टर स्टार्ट किया, फिर तीसरे दिन नया चैप्टर स्टार्ट किया, ऐसा आपने पंद्रह दिन किया और पंद्रह दिन में पंद्रह चैप्टर आपने फिनिश कर लिए फॉर एग्जाम्पल, और इनका रिवीजन नहीं किया, तो सोलहवें दिन आपको इस पंद्रह चैप्टर में से सिर्फ पंद्रह ही परसेंट याद रहेगा, पूरा कुछ भी याद नहीं रहेगा। तो आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो बहुत कम हो जाएगी। तो आपकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए आपको रिवीजन तो ज़रूर करना है। आप डेली रिवीजन रखिए। कैसे आप डेली रिवाइज कर सकते हैं? अगर आपने एक चैप्टर आज स्टार्ट किया है और रात तक आपको सोने के पहले एक बार उसको रिवाइज करना है, या फिर अगर आप आज पूरा चैप्टर फिनिश करके सोए हैं तो आपको दूसरे दिन सुबह उठ के जो आपने कल पढ़ा होता है उसको रिवाइज करना चाहिए। एक घंटा आपको डेली रिवीजन का देना है। अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे, अगर आप छोड़ते जाएंगे तो ये ये चीज़ें क्या होती हैं वो भूलते जाते हैं। आप जितना ज़्यादा रिवाइज करेंगे, ये एग्ज़ाम कुछ और नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आप रिवीजन करना है। पढ़ना बहुत ईजी है, एक बार में चीज़ें आपको समझ में आ जाती है। कोई बहुत एकदम साइंस एंड टेक नहीं लग रहा है इसमें, या बहुत ज़्यादा कोई रॉकेट साइंस इसमें नहीं लग रहा है। चीज़ें एकदम सिंपल है, स्टोरी की तरह है, आपको पढ़नी है, लेकिन आप इनको रिवीजन नहीं करेंगे ना तो ये सारी चीज़ें इतनी वास्ट है कि आप भूलते जाएंगे। तो सिर्फ रिवीजन है जो आपको gpsc exam की प्रिपरेशन में हेल्प कर सकता है।
आपको डेली बेसिस पे रिवीजन करना है, आपको वीकली बेसिस पे रिवीजन करना है और आपको कैसे रिवीजन करना है, मंथली बेसिस पर रिवीजन करना है। अपने रिवीजन नोट्स बनाने हैं और रिवीजन नोट्स को यूटिलाइज करना है। फ्लैश कार्ड्स बनाइए, फ्लैश कार्ड्स बना के उसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आप वो लिख सकते हैं। तो इस तरीके से रिवीजन स्ट्रैटेजी यूज़ करनी है जो आपकी gpsc exam की प्रिपरेशन जर्नी को बहुत ईजी बना देगी, ठीक है। तो आज हम लोगों ने सब कुछ डिस्कस कर लिया है। gpsc exam का पैटर्न क्या होता है, marking scheme क्या है, सिलेबस क्या है, स्टडी प्लान का इम्पोर्टेंस क्या है, फिर आपको सब्जेक्ट वाइज कैसे प्रिपरेशन करनी है और आपको अपने रिसोर्सेज को यूटिलाइज कैसे करना है और मॉक टेस्ट का क्या इंपॉर्टेंस है। मॉक टेस्ट आपको ज़रूर ज्वाइन करने हैं। देखो कुछ ही मंथ में आपके मॉक टेस्ट आना स्टार्ट हो जाएंगे। अभी आप अपनी प्रिपरेशन, अपनी बुक्स कलेक्ट करना स्टार्ट कीजिए, अपने प्रीलिम्स का सिलेबस क्या है, स्कीम क्या है, ये सब देखिए। उसके बाद आप अपनी तैयारी में लग जाइए। बेसिक्स आप अपने कंप्लीट कर लीजिए, N C E R Ts complete कर लीजिए। उसके बाद आप मॉक टेस्ट सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए और रिवीजन आपको कंटिन्यू रखना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको gpsc exam को फर्स्ट अटैम्प्ट में क्रैक करने में हेल्प कर सकती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको करना है। तो आज से आपकी प्रिपरेशन जर्नी स्टार्ट होती है और मैं आपके लिए प्रे करूंगी कि आप अच्छे से तैयारी करें और इस एग्ज़ाम को ज़रूर क्रैक करें, ठीक है। चलिए, और भी कोई आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारे नीचे स्क्रीन पे है, आप मुझे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके मुझसे बात कर सकते हैं। आपको कहीं पे भी कोई भी हेल्प चाहिए तो मैं आपकी हेल्प कर दूंगी। और अगर आपको कोर्स ज्वाइन करना है तो आप civil signal ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उसमें बहुत सारे बच्चे एडेड हैं, उनसे भी आप डायरेक्टली कनेक्ट हो जाएंगे और वहाँ से आप लोगों के साथ डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you, thanks for watching, have a nice day.